तो 5 गेमिंग स्मार्टफून अडर 70,000 तो भै अगर आपका बुलिर सतर जार, सतर जार के बजर में आपको लिए बेन्ट के लिया को पूहाँकरा करने से पहले यार मेरा इं्ट्रो, तो व्यक्नलो, दो ऑशिला ऴॉज्वॉanton आपका बहुत-बहुत साया है ती आधा ़ोग लिंक वोगरा आपको description box में देखने को मिल जागा उसको चावड कर लेगा तो start करते हैं number one start करते हैं सीधी बात करते हैं number five की number five की बात करो number five पर यार मैंने रखता samsung galaxy s20 plus को सबसे पहले में आपको कहना जाता हूँ आपको एक stylish design मिल जाता है प्लस इसके color और आप बहुत प्यारे देखने को मिल जाते हैं प्लस आपको processor भी बहुत तगड़ा मिल जाता है अगर आपने hardcore gaming करने हैं मतलब अगर आपने high graphic पर gaming करने हैं आप easily normally कर सकते हो प्लस भाई अगर आपने vlogging करने हैं उसके असासाथ आपको camera के related smartphone चाहिए तो भी आपके लिए best deal हो सकता है samsung galaxy s20 plus because आपको 8k video option मिल जाता है back camera में front camera में आपको 4k option मिल जाता है जो की बहुत तगड़ा होने वाल है अगर आपने cinema शूड करने हैं व्लॉगिंग करने हैं ट्रैवल व्लॉगिंग करने हैं रील जगना आते हो टिक टॉक बना आते हो आपके लिए perfect deal हो सकता है प्लस अगर आपने call of duty होगी या पबजी बगरा होगी हाई graphic पर अगर आप खेलना जाते हो आप easily खेल सकते हो प्लस मैं आपको बताना जाते हो samsung का privacy system बहुत तगड़ा होता है अगर आपने डॉकुमेंट, photos, videos बगरे privacy में रखने हैं आप easily normally रख सकते हो प्लस आपको एक non चानी smartphone मिल जाता है इंड इसका budget भी बहुत जादा सही है आपको 50,000 से लेके आपको 60,000 के budget में Samsung Galaxy S20 plus easily normally मिल जागा प्लस इसका price और भी कम होने बाला because Samsung Galaxy S21 नया launch हो गया तो इसका price 100% मैं शौर हूँ इसका price कम होने ही बाला है तो यार आपके लिए perfect deal हो रखती है अगर इसमें मुझे तो यार इसका look को बहुत पसंद है अभी बात करते है इसके main specification की मैं आपको deeply थोड़ा सा बता रेता हूँ तो यार display की बातों को 6.7 inch dynamic AMOLED display मिल जाते है पर processor की बातों को Xnox 990 देखने को मिल जागा जो की 7 nanometer technology के साथ बेज़दा बहुत तगड़ा है प्लस इ fast charging गारा भी आपको सब कुछ देखने को मिल जागा camera की बातों को quad camera मिल जाता है 64 Mpx plus 12 Mpx plus 12 Mpx plus 2 Mpx आप 8K video recording कर सकते हो back camera में selfie की बातों को 10 Mpx plus selfie मिल जाते है जिसके 4K video shoot कर सकते हो तो अभी बात करते है प्राइस की तो इसका प्राइस आपको 50,000 से लेके 60,000 के बज़द में मिल जाता है तो अगर आपने जाना है Samsung Galaxy S20 Plus के और ये smartphone भी आपके लिए perfect deal हो सकता है अभी आगे बात करते है number 4 की number 4 की बात करूए number 4 पर मैंने रखा iPhone 11 को तो अगर मैं इस smartphone की बात करूँ न इसका भी डिजाइन आपको बहुत stylish मिल जादे है इसके color बहुत प्यार आते है प्लस इसका processor बहुत अगड़ा है यार आपको A30 बान एक chipset देखने को मिल जाता है जो कि 7 nanometer technology के साथ बेस अगर आपने high graphic पर gaming करनी है आप कर सकते हो प्लस अगर आपको camera के related भी smartphone चाहिए आपके लिए perfect deal हो सकता है अगर अपने vlogging करनी है आपक आपको बताना चाता हूँ आपको back camera में 4K option मिल जाता है फ्रंट camera में पर 4K option मिल जाता है जो कि इस smartphone का plus pad आ जाता है बट इसके minus point की भी बात कर लेता है अभी इसके minus point की बात करो इसकी minus point सिर्फ इसकी battery देखनी को मिलते है जो कि सच में जल्दी खत्म हो जागी अगर आपन आपको main specification बताता हूँ deeply ठीक है तो यह display की बातों को 6.1 inch liquid routine ना display मिल जाते है आपको processor की बातों को 830 बान चिपसर मिल जाता है storage की बातों को 4GB RAM मिल जाते है प्लस तीन video में देखने को मिलता है 64GB storage 128GB storage plus 256GB storage जो भी आपके बचर में set बैटता है जतनी आपको storage चाहिए आपको जा सकते हो बैटरी की बातों को 31.0 mh की बैटरी मिल जाते है wireless charging support करता है camera की बात करूं आपको dual camera मिल जाता है 12MP plus 12MP selfie में भी आप 4K video recording कर सकते हो प्राईस की बात करूं इसका जो 64GB वी वेर्ट हो आपको 50,000 बज़रे में मिल जाका जो 128GB वेर्ट है वो आपको 58,000 के बज़रे में मिल जाका जो 256GB वेर्ट है वो आपको 60000 से छोड़ा सा अपर देखने को मिल जाते है तो आपने देख लेना जो भी आपको budget चाहिए, जो भी storage चाहिए आप उसके और जा सकते हो तो यहार main specification में आपको iPhone 11 के भी बता दिये यह smartphone भी आपको stylish मिल जाता है, processor भी तगड़ा, gaming के लिए भी best है plus भई मैं आपको कहना जाता हूँ, camera भी इसका very good मिल जाता है अब यह आगे बात करते हैं, number 3 की, number 3 की बात करूए है, number 3 पर मैंने रखा M11 को, तो इसरब से पहले मैं आपको बताना जाता हूँ कि यह smartphone नया launch हुआ, ठीक है एक week भी नहीं हुआ, इसको launch हो एक हूँ, ठीक है, तो भई अगर आपने smartphone के और आप इस smartphone के और भी जा सकते हूँ, अभी बात करते है, smartphone की खासियत की इसका processor देखने को मिल जाता है, जो कि आपको Snapdragon 8888 देखने को मिल जाता है, जो कि 5 nanometer technology के साथ बेस जागर आपने high graphic पे gaming करनी है, आपके लिए तो बहुत तगड़ा होने वाला है, प्लस भी इसका camera भी बहुत अगर आपको 8K video option मिल जाता है, back camera में, but आपको front camera में 4K option भी न मिल जाता, प्लस यह blue color में बहुत suit करता है, मैं main specification आपको बता देता हूँ, तो यह display की बातों को 6.81 inch AMOLED display मिल जाती है, जो कि 120 refresh rate के साथ आती है, तो यह 120 refresh rate सच में matter करता है, ठीक है, पर processor की बातों को snapdragon 8888 देखने को मिल जाता है, जो कि 5 nanometer technology के साथ बेस जाए, storage की बात क प्लस 55 watt का far charger भी देखने को मिल जाता है, camera की बात को आपको triple camera मिल जाता है, 108 megapixel प्लस 30 megapixel प्लस 5 megapixel, selfie की बात को 20 megapixel देखने को मिल जाती है, तो यह main specification में आपको MI 11 के भी बता लिए, अगर आपने इस smartphone क्या हो जाना है, आप इस smartphone के और भी जा सकते हूँ, लेकिन जो मैं बहुत सही होने वाले, plus इसका camera बहुत अगड़ा, stylish design मिल जाता है, color बहुत प्यार है, plus इसका processor उससे भी तगड़ा है, आपको A41 चिपसेट देखने को मिल जाता है, जो कि 5-9 meter technology के साथ बीस, अगर आपको gaming के लिए चाहिए, आपके लिए भी profit deal हो जाता है, मानेस point की भी म जो कि सच है, मैं जूर नहीं बोलूगा, भी बात करते है, इसके main specifications सी थोड़े से deeply बता देता हूँ, तो यह display की बातों को 5.4 inch support display मिल जाते है, जो की OLED display है, processor की बात करूँ, आपको A40 warning chipset देखते हो, मिल जाता है, storage की बात करूँ, तीन video में आता है, जो भी लेना जाते हो, आप ले जाते हो, बैंटरी की बात करूँ, आपको 2227 MS की बैंटरी मिल जाते है, प्लस 20W का far charge, जो wireless charging भी sport करता है, camera की बात करूँ, आपको dual camera मिल जाता है, 12 MP, 12 MP, 4K option मिल जाता है, back camera में, front camera में, आपको 4K option मिल जाता है, selfie आपको 12 MP के साथ देखने को मिलेगी, तो यह main specification मे मैं आपको बता दिया, iPhone 12 mini game, मैं आपको repeat कर देना जाता हूँ भी, अगर आपको एक handy smartphone चाहिए, तब आपके लिए best deal हो जाते है, अभी आगे बात करते है, number one की, number one की बात करूई है, number one पर मैंने रखा है, Samsung 7 Pro को, अगर इस smartphone की खास सहत की बात गरूँ, तो खास सहत, इसका camera वही देखनी को मिलता, ठीक है, back camera में आपको 8K video option मिल जाता है, front camera में भी आपको 8K video option मिल जाता, because आपको एक flip camera मिल जाता है, design, इसका design या color अगर आप बहुत भी हारे है, plus अगर आपको gaming के लिए smartphone चाहिए, तब भी best, अगर आपको camera के according smartphone चाहिए, तब भी best आपके लिए होने बाला है, आपको एक powerful smartphone मिल जाता है, जो कि smartphone की सच में खास हैं मिल जाते है, तो that's why इसको मैंने number one पर रखा भी बात करते है, इसके main specification की, तो यह display की बातों को 6.67 inch Super AMOLED display मिल जाते है, जो कि 90 refresh rate के साथ आते है, पर sensor की बातों को snapdragon 865 plus देखने को मिल जाता है, जो कि सच में बहुत अगर अगर आपने high graphic पर gaming करनी है, आप easily normally curse होगे, storage की बात करूं, आपको 8GB RAM मिल जाते है, प्लस 256GB बैंटरी की बातों को फार्म साथ डामेज की बैंटरी मिल जाते है, प्लस 30W का fast charger प्लस आपको reverse charging भी मिल जाते है, camera की बात करूं, camera and selfie आपको same देखने को मिल प्राइज की बात करूं, आपको सत्तर हजार के अप्राक्स असूस Zenfone 7 Pro देखने को मिल जाता है, तो यह में में स्पेस्टिकेशन में आपको असूस Zenfone 7 Pro के भी बता दिये, तो यह अगर आपने स्मार्टफोन के और भी जा सकते हो, ठीक है, इसको number one पर रखने का एक यह में मतलो 70,000 के प्राइज रेंज में, गेमिंग के लिए भी बैस्ट है, कैमरे के अकॉर्डिंग भी बैस्ट है, बैटरी विगरा भी आपको ठीक मिल जाती है, डिस्प्ले क्वाल्टी एंड बई उसका जो डिजान है, जो भी मैंने आपको स्मार्टफोन बताया है, उन उनको भी क्या दना कि चार्ट को कदे सब्सक्राब, व्ड़ी को कदे लाइक और इंसागरा पे को लिए फॉलू, लिंक को बगार आए यारा आपको डिस्क्रिप्शिन बाक्स में देखने को मेल जागा, उसको चावड कर लेना, तो भी मिलते हैं नाक्स्ट वीडियो में न वीडियो के साथ, तेंक यू